हेलो दोस्तों, आप सभी का अपने चैनल में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। चलिए फ्रेंड्स, आज हम मूंग दाल की खस्ता कचौड़ी बनाएँगे। तो चलिए फ्रेंड्स, मैंने ये लिया ढाई सौ ग्राम मैदा, मैंने थोड़ा सा नमक डाला है, थोड़ा सा अजवाइन क्रश करके डाला है। इसको मिला लेंगे एक बार अच्छे से। तो इसको मिलाने के बाद इसमें हम फिर दो बड़े चम्मच ऑयल डालेंगे। फ्रेंड्स, ऑयल उतना डालना है कि आप जब इसको मैश कर अच्छे से मिक्स कर लें तो ये मुट्ठी में बंधने लगे, तो हमें उतना ही ऑयल डालना है। तो ऑयल में कंजूसी नहीं करना है, तभी खस्ता कचौड़ी बनेगी आपकी। देखिए मैं दिखा दी आपको। तो बस अब हल्का हल्का पानी डाल के इसको बिल्कुल जैसा आटा हम गूंदते हैं ना, सॉफ्ट डो, वैसा ही हमें बना लेना है। हार्ड नहीं रखना इसको, सॉफ्ट ही रहेगा, जैसे नॉर्मल रोटियों का आटा होता है वैसा ही। तो बस थोड़ा थोड़ा पानी डालिएगा, एक बार मत डाल दीजिएगा, नहीं तो फिर पानी ज़्यादा हो जाएगा, तो फिर आपको फिर से मिलाना पड़ेगा मैदा, तो ध्यान दीजिएगा। अगली वीडियो में फ्रेंड्स लेके आऊँगी आप लोग के लिए गेहूँ के आटे के साथ की, तो भी मैं बहुत जल्द ही लाऊँगी। तो चलिए फ्रेंड्स, अपने मसाले कुछ तैयार कर लेते हैं हम। तो मैंने पाँच से छः लिया है सूखी मिर्च, एक चम्मच सौंफ है, एक चम्मच जीरा है, एक चम्मच हम इसमें खड़ी धनिया लेंगे और आधी चम्मच फ्रेंड्स हम इसमें काली मिर्च डालेंगे। तो काली मिर्च को बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, बस आधी चम्मच ही रहेगा। तो फ्रेंड्स, ये हम ढाई सौ ग्राम मूंग की दाल लिए थे, वो भी छिलके वाली लिए थे। इसको हमने चार घंटे के लिए भिगा के रख दिया था। इसको मैंने वॉश कर लिया अच्छे से, छिलके निकाल दिया है। तो मसाले को हम दरदरा पीस लेंगे और दाल को भी दरदरा ही पीसना है। तो फ्रेंड्स ध्यान दीजिएगा, बिल्कुल हमें एकदम बारीक इसको नहीं पीसना है, दरदरा ही रखना है। तो और सामान आपको दिखा देते क्या डालना है। ये लहसुन पाँच से छः कली, एक इंच अदरक, थोड़ी सी कसूरी मेथी। फ्रेंड्स कसूरी मेथी नहीं है तो मत डालिए, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो बस एक कढ़ाई लेंगे अपना, दो चम्मच तेल डालेंगे, थोड़ा फ्रेंड्स तेल ज़्यादा डालता है। बस अपने मसाले डालेंगे जो हमने क्रश करके रखा था, हल्का सा वही पीस के बस उसको डालेंगे, थोड़ा सा भूनेंगे। गैस को धीमा रखना है। अब इसमें अदरक और लहसुन अपना डाल देंगे हम। तो फ्रेंड गैस को तेज़ नहीं करना, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। बस इसको हल्का सा भूनेंगे, अपना डाल देंगे हम मूंग दाल। इसको दो से तीन मिनट भूनेंगे। फ्रेंड्स हम इसमें बेसन डालना पहले भूल गए थे, तो आप अभी डाल दीजिएगा। इसको भूनते समय एक चम्मच बेसन डाल दीजिएगा साथ में ही, तो ये अच्छे से बाइंडिंग का काम भी करेगा और जो पानी रहेगा ना मूंग दाल का, वो भी सोख लेगा ये। बस हमें इसको धीमी आंच पे लगातार चलाते हुए भूनना है और इसको प्रेस करते जाना थोड़ा थोड़ा, ताकि इसमें गुठलियाँ ना पड़ें। अब इसमें थोड़ा सा हल्दी डाल देंगे और एक चम्मच भर के धनिया पाउडर डाला है मैंने। फ्रेंड्स आधा चम्मच लगभग मैंने डाल दिया आमचूर पाउडर। बहुत थोड़ा सा ही फ्रेंड्स हम इसमें गरम मसाला डालेंगे। देखिए भल चुटकी से लगभग एक से दो चुटकी होगा बस।
तो फ्रेंड, दाल को भूनने में थोड़ा समय लगता है, जल्दबाजी बिल्कुल भी ना करिए। और फ्रेंड, स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। नमक तब डालिएगा जब दाल हल्का ड्राई हो जाए, तभी डालिएगा। फिर इसको धीमी आंच पे भूनिएगा जब तक ये एकदम सूख नहीं जाता और कढ़ाई नहीं छोड़ने लगता। आपको दिखाते हैं, देखिए ये बिल्कुल भी कढ़ाई में नहीं लग रहा है, एकदम छोड़ दिया है। अब इसको हम ठंडा कर लेंगे, बिल्कुल ठंडा करना है फ्रेंड्स, तो बहुत जल्दी ठंडा भी हो जाता है, इसमें समय नहीं लगता। अब चलिए अपने हम आटे को देख लेते हैं। तो चलिए इसको अच्छे से मसल लेते हैं हम। तो फ्रेंड्स, वीडियो लंबी हो जाती है, इसीलिए आपको थोड़ा सा जल्दी जल्दी हमें दिखाना पड़ता है। तो देखिए हमने आटा भी अच्छे से मसल लिया है, आटा मेरा अच्छे से सेट हो चुका है। इसकी छोटी छोटी लोई आप जितना बड़ा छोटा करना चाहते हैं आप अपने हिसाब से कर लीजिएगा। तो बस छोटी छोटी लोई बनाएंगे हम अपनी। और इसको फ्रेंड्स आप चाहे बेल के लोई बड़ा, आप इसको बेल करके बना सकते हैं, लेकिन इसको फ्रेंड ध्यान दीजिएगा, इसके हमें किनारे को पतला करना है और फ्रेंड अंदर साइड मोटा रखना है। तो देखिए किनारे किनारे ऐसे करेंगे, हाथ से हम कर रहे हैं। तो आप इसको बेल सकते हैं, लेकिन ज़्यादा मत बेलिएगा, बिल्कुल हल्का सा बेलिएगा। बस इसको ऐसा हम गड्ढा कर लेंगे और इसको हम भर देंगे। तो फ्रेंड्स आपसे जैसा बने, आप मतलब इसमें भर के आपको बस ये बंद करते हुए, तो आप ऐसे करिए जो आप जल्दी कर सकते हैं। तो मुझे इसी तरीके से सही लगता है, इसलिए मैं ऐसे ही करती हूँ। तो बस इसको दोनों साइड से उठा के इसको बस दबाते हुए इसको बंद कर देंगे। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं आप, जैसे मैं कर रही हूँ सेम ऐसा ही करिएगा। अगर आपको कोई और तरीका पसंद हो तो आप उस तरीके से कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं। बस हमारी कचौड़ी बननी चाहिए कि उसमें थो ऐसी बननी चाहिए फ्रेंड्स, उसमें क्रैक ना हो। अगर थोड़ा सा भी क्रैक रहेगा ना तो कचौड़ी फूट जाएगी। तो बस इसको ऐसे दबाते हुए इसका ऊपर का थोड़ा सा निकाल देंगे, क्योंकि ये इसमें रहता है तो ये अलग सा ही लगता है फ्रेंड्स आटा आटा। तो इसको निकालना है और अच्छे से इसको फिर से सील कर देना है। बस इसको हल्के हाथ से देखिए, हल्के हाथ से इसको ऐसे हाथ हथेली पे रख के करना है। और फिर लास्ट में हमें ये जो वो अंगूठे के पास होता है ना उठा हुआ भाग, उससे किनारे किनारे हमें इसको दबाना है। और फ्रेंड्स ध्यान से दबाइएगा, बीच में मत दबाइएगा, नहीं फूट जाएगी फिर से कचौड़ी। तो देखिए फिर दूसरी बना रहे हैं। बस ऐसे ही सारे बना लेना फ्रेंड्स, बहुत बड़ा काम नहीं है बनाने में, लेकिन बस कुछ चीज़ें ध्यान रखनी होती है। तो बस ऐसे इसको सील कर देंगे, बस हाथ से ऐसे ऐसे प्रेस कर देंगे और अच्छे से कर दें, दबा देंगे इसको किनारे किनारे से। बस फ्रेंड्स क्रैक नहीं होनी चाहिए, कहीं से अगर दिख रहा है क्रैक है या कुछ ऐसा थोड़ा से तो फिर वो फूट जाएगी। ऐसा नहीं कि मेरी नहीं फूटेगी, मेरी भी फूटती है फ्रेंड्स, मैं भले ही बनाती हूँ उतना। तो बस ऐसे हम सारे बना लेंगे अपने। और फ्रेंड्स मैं कढ़ाई रख दिया था गैस पे, ऑयल डाल के धीमा करके बिल्कुल। तो फ्रेंड्स ऑयल एकदम नॉर्मल होना चाहिए, बस हल्का हल्का बबल आए। जैसे देखिए फ्रेंड्स हमने डाला है, बस इतना बबल आना चाहिए। और कचौड़ी को हमें टच नहीं करना, ये खुद ही ऊपर आ जाएगी फ्रेंड्स। और गैस को बिल्कुल धीमा रखना है, गैस को तेज़ नहीं करना है। जब ये कचौड़ियाँ ऊपर आ जाएँ, हल्का कलर चेंज हो जाए।
तब हम इसको पलट देंगे। तो जब ये अच्छे से हो जाए तो आप हल्का मीडियम कर सकते हैं फ्लेम, उसके पहले नहीं करना है आपको। और दोबारा जब फ्राई करिएगा फ्रेंड्स, इस चीज़ का ध्यान दीजिएगा, गैस को आपको बंद कर देना है, तेल को आपको फिर से जो है चेक कर लेना है कि नॉर्मल है ये नहीं, तो आप थोड़ा सा चेक कर लीजिएगा डाल के आटे, पता लग जाएगा, फिर आप डालिएगा। बस कचौड़ी बनाते इसमें छोटी छोटी बातों का ध्यान रखना होता है दोस्तों, तभी ये कचौड़ी खस्ता बनती है। और आप लोग भी ऑयल की मात्रा सही डालिएगा जब आटा गूंदते समय। बस इसको अलट पलट के पका लेंगे फ्रेंड्स। मेरी एक कचौड़ी फूट गई थी तो मैंने उसको निकाल दिया, वैसे वो पक चुकी है। तो वैसे उसको थोड़ा सा और हम थोड़ा डार्क कलर करेंगे, बाकी पक पक चुकी है, आप इतने भी निकाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो बस फ्रेंड्स हमारी कचौड़ी बनकर रेडी है, ऐसे ही अपनी दूसरी बना लेंगे। अब हमने गैस को बंद कर दिया है इस समय। देखिए फ्रेंड्स, मैंने तेल को बिल्कुल नॉर्मल कर लिया है ना, बिल्कुल ऐसा ही आपको भी करना है सेकंड टाइम जब आप फ्राई करेंगे। एक तो हो चुका, सेकंड वाला भी ऐसे ही डालना है आपको, तो ध्यान रखिएगा, इसलिए मैंने आपको दिखा दिया है। ये बनने में थोड़ा समय लगता है क्योंकि धीमी आंच पे बनता है। तो बस अब गैस को जला देंगे हम और धीमी आंच पे कर देंगे। तो फ्रेंड्स ऐसे ही हम अपनी सारी कचौड़ी बना लेंगे। तो फ्रेंड्स अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर। चलिए आपको कचौड़ी तोड़ के भी दिखा देते हैं हम। ये देखिए बिल्कुल खस्ता है। तो फ्रेंड्स चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। आई होप आपको वीडियो पसंद आई हो, तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Bye bye friends.